नागरिक्ता संशोधन कानून के समर्थन में केंद्री ग्रहमंत्री अमत्शाह ने गुरुवार को राजस्थान के जोधपुर में जन सभा की इस दरान उन्होंने कॉंग्रिस पर जम कर हमला बोला शाह ने कहा कि भाजपा ने देश भर में नागरिक्ता संशोधन कानून के समर्थन में जन जागरन अभियान का आयोजन किया है क्यों ये आयोजन करना पड़ा क्योंकि जिस कॉंग्रिस को वोट बैंक की राजनीती की आदत पड़ गई है उसने इस कानून का दुश प्रचार किया है अमित शाह ने अलान किया कि CAA, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांगलादेश से हिंदू सिख, जैन, पार्सी, बोध, इसाई लोग जो धर्म की आधार पर प्रतारित होकर आये हैं उन्हें नागरिक्ता देनी का कानून है विपक्षे इसके खिलाफ एक जुट हो जाएं लेकिन भाजपा इस फैसले पर एक इंच भी पीछे नहीं हटेगी शर्णार्थियों पर जो प्रतार्ना हुई है इससे बड़ा मानवधिकार का उलंगन कभी नहीं हुआ वहाँ ये शर्णार्थी भाई करोडपती थे और आज उनके पास रहने की जगह नहीं है वहाँ उनके पास कई बीगा जमीन थी और यहाँ उनके पास खाने को कुछ नहीं है अमिच श्याह ने सवाल उठाया कि ये महात्मा गांधी जी का वादा था क्या वो सांप्रदाइक थे जवालाल नहरू ने भी संसद में कहा था कि जो हिंदू या सिख आये हैं हम उन्हें नागरिक्ता देंगे क्या वो सांप्रदाइक थे सरदार पटेल मुलाना अजाद राजियंद्र प्रितसाद जैसे लोगों ने कहा था कॉंग्रिस पर हमला बोलते हुए शाह ने कहा कि कॉंग्रिस पार्टी वोट बैंक के डर से हिम्मत नहीं कर पाई लेकिन 56 इंच की छाती वाले नरेंद्र मोदी ने कहा कि ये जो लाखो करोडों शरणार्थी आये हैं इनके मानव अधिकार और समान की रक्षा मैं करूंगा जो शरणार्थी अत्याचार जेलकर भारत आये हैं जिनकी संपत्ती रोजगार छीन लिया गया जिसका परिवार छिन गया और उसके लिए विपक्षी कहते हैं कि इन्हें नागरिक्ता नहीं दी जाए मैं कहना चाहता हूँ कि उन देशों से जो शरणार्थी आये हैं वो भारत के ही है अमिच शाह ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी गुमरह कर रही है वो कह रही है कि ये कानून धर्म के आधार पर भेदभाव करेगा किसी भी धर्म को हमने बाकी नहीं रखा है इन तीन देशों जो माइनोरिटी है चाहे वो हिंदू हो, सिख हो, जैन, बोध, पार्टी या इसाई हो इन सभी को हम नागरिक्ता दे रहे हैं अमित शाह बोले कि कॉंग्रेस ममता दिदी, SP, BSP, केजरिवालेंड कमपनी सभी इस कानून का विरोध कर रहे हैं इन सभी को मैं चुनौती देता हूं कि वो साबित करें कि इससे किसी अलपसंख्यक को नुकसान होगा अमित शाह ने कहा कि राहुल बाबा अगर कानून पड़ा है तो इस पर चर्चा करने के लिए आ जाएए अगर नहीं पड़ा तो मैं आपको इटली भाषा में इसका ट्रांसलेशन भीजने के लिए तैयार हूं ममता बनर जी पर हमला बोलते हुए शाह ने कहा कि ममता दीदी कह रही है कि आपकी लाइने लग जाएंगी आपसे प्रूफ मांगे जाएंगे मैं बंगाल में बसे हुए सारे शरणार्थी भाईयों को कहना चाहता हूं कि आपको कोई प्रतार्णा नहीं जेलनी पड़ेगी आपको सम्मान के साथ नागरिक्ता दी जाएगी दीदी से डरने की जरुवत नहीं है ममसा धिति को कहना चाहता हूं कि बंगाली भाशी शर्णार्थी हिंदू दरीतों ने आपका क्या विगाड़ा है क्यों इनकी नागरिक्ता का विरोध कर ही हो